Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा और इस वीडियो में देखेंगे Class 12 Chemistry का बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न पृष्ठ रसायन से द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड, जो कि बहुत ही आपके इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। लगभग ये हर साल आपके बोर्ड परीक्षा में आ जाता है और ये देखेंगे तो यह सन 2010 में भी बना है, यह दोनों आ जाता है। आप चेक कर लीजिएगा, यह सन 2010 में बना है, 13 में बना है, 14 में बना है, 16, 17 और 19, लगभग ये हर साल आपके बोर्ड परीक्षा में आपका पूछा गया है। तो इसको आप जरूर से जरूर तैयार कर लें। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे द्रव स्नेही कोलाइड। ये द्रव स्नेही कोलाइड क्या होती हैं, तो इसका परिभाषा याद कर, कर लेना है और इसका और जितने भी इंपॉर्टेंट आपके इसमें बनेंगे पॉइंट वो भी मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा इसी वीडियो में। तो आपको अच्छे से केवल व केवल इसको पढ़ना है। तो सबसे पहले जानेंगे द्रव स्नेही कोलाइड। ये द्रव स्नेही कोलाइड क्या है, तो लिखेंगे वे कोलाइड, वे कोलाइडी पदार्थ, सीधा लिखिए वे कोलाइडी पदार्थ जो विलायक, विलायक के संपर्क में आकर, के संपर्क में आकर तुरंत कणों में विभाजित हो जाता है, कणों में विभाजित, विभाजित होकर कोलाइडी विलयन, कोलाइडी विलयन बनाते हैं, बनाते हैं द्रव स्नेही कोलाइड, कोलाइड कहते हैं या फिर कहलाते हैं। तो द्रव स्नेही कोलाइड क्या होते हैं, सीधा बता देना है, वे कोलाइडी पदार्थ जो विलायक के संपर्क में आकर तुरंत कणों में विभाजित होकर कोलाइडी विलयन बनाते हैं उसे द्रव स्नेही कोलाइड कहते हैं। इन्हें क्या कहा जाता है, द्रव स्नेही कोलाइड कहा जाता है। और अगर स्टार पॉइंट में देखें तो ये जो द्रव स्नेही कोलाइड विलयन होते हैं यह उत्क्रमणीय कोलाइड भी कहा जाता है, यानी कि इसे ही, इसे ही उत्क्रमणीय, कोलाइड कोलाइड भी कहते हैं। इसे ही और क्या कहा जाता है? इसे ही उत्क्रमणीय कोलाइड भी कहा जाता है। इसके उदाहरण क्या हैं? तो इसके जो उदाहरण हैं, एग्जाम्पल हैं, वो क्या है? जैसे जिलेटिन है, क्या है आपका जिलेटिन है, और क्या है आपका स्टार्च है, और क्या है गोंद है, और प्रोटीन इत्यादि जो होते हैं यह द्रव स्नेही कोलाइड के उदाहरण होते हैं। तो द्रव स्नेही कोलाइड क्या होता है आपको सीधा बता देना है। वे कोलाइडी पदार्थ जो विलायक के संपर्क में आकर तुरंत कणों में विभाजित होकर कोलाइडी विलयन बनाते हैं, द्रव स्नेही कोलाइड कहलाते हैं या फिर उसे द्रव स्नेही कोलाइड कहते हैं, और इसे ही उत्क्रमणीय कोलाइड भी कहा जाता है। अगर इनको हम लोग अवक्षेपित कर, करें तो इनके बाद से द्रव के संपर्क में लाकर सुगमता से कोलाइडी विलयन बनाया जा सकता है पुनः, ठीक है ना। और इसकी एग्जाम्पल याद कर लीजिए, बस इतना पॉइंट याद करेंगे, इतना ही आपके लिए बहुत ही मस्ट है, इंपॉर्टेंट है, और इसे ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। अब है द्रव विरोधी कोलाइड। तो द्रव विरोधी, विरोधी क्लोरा कोलाइड क्या होते हैं? तो लिखेंगे वे कोलाइडी विलयन, कोलाइडी या फिर वे कोलाइडी पदार्थ, वे कोलाइडी पदार्थ जो विलायक के संपर्क, जो विलायक के संपर्क में आने पर सरलता से, सरलता से कोलाइडी विलयन नहीं बनाते, कोलाइडी विलयन नहीं बनाते, नहीं बनाते, उसे द्रव विरोधी, द्रव विरोधी कोलाइड कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों? द्रव विरोधी कोलाइड कहा जाता है। अगर इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें तो ये अनुत्क्रमणीय कोलाइड कहलाते हैं, या फिर इसे ही, इसे ही, इसे ही अनुत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय कोलाइड कहते हैं। इसे और कहा जाता है अनुत्क्रमणीय कोलाइड कहते हैं। इसके उदाहरण क्या हैं? इसके जो उदाहरण हैं वह है आपका जैसे धात्विक या धातु ऑक्साइड, धातु ऑक्साइड, धातु ऑक्साइड और धात्विक हाइड्रोक्साइड, धात्विक हाइड्रोक्साइड साइड इत्यादि जो होते हैं, यह द्रव विरोधी क्लोराइड कोलाइड के क्या होते हैं? उदाहरण होते हैं। तो द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड समझ में आया क्या है? द्रव स्नेही कोलाइड को आपको सीधा बता देना है, वे कोलाइडी पदार्थ जो विलायक के संपर्क में आकर तुरंत कणों में विभाजित होकर कोलाइडी विलयन बनाते हैं, द्रव स्नेही कोलाइड कहलाते हैं, या फिर उसे द्रव स्नेही कोलाइड कहते हैं और इसे ही उत्क्रमणीय कोलाइड भी कहते हैं। इसके उदाहरण जिलेटिन, स्टार्च, गोंद और प्रोटीन इत्यादि हैं। और द्रव विरोधी कोलाइड क्या होते हैं? वे कोलाइडी पदार्थ जो विलायक के संपर्क में आने पर सरलता से कोलाइडी विलयन नहीं बनाते, उसे द्रव विरोधी कोलाइड कहते हैं और इसे ही अनुत्क्रमणीय कोलाइड भी कहा जाता है। इसके उदाहरण क्या है? धातु ऑक्साइड, धात्विक हाइड्रोक्साइड इत्यादि जो होते हैं इसके उदाहरण होते हैं। या फिर और एक होता है, लिख सकते हैं धातु सल्फाइड, धातु सल्फाइड। और धातु सल्फाइड का सूत्र क्या होता है? एच टू एस थ्री। धातु सल्फाइड। धात्विक हाइड्रोक्साइड जैसे क्या हो जाएगा? एफ आई ओ एच का होल थ्रायस। क्या हो जाएगा? एफ आई ओ एच का होल थ्रायस। यह धात्विक हाइड्रोक्साइड का क्या होता है? फार्मूला है। और धातु ऑक्साइड तो बहुत सारे हैं। तो यह क्या है आपका? द्रव विरोधी कोलाइड और द्रव स्नेही कोलाइड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यह Class 12th Chemistry पृष्ठ रसायन का बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको पढ़ के जरूर जाएंगे। ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।